इस वर्ष के पावित्र माह में रोजे रख कर कोरोना जैसी घातक बिमारी की खात्मा के लिए नमाज पढ़ कर दुआ मागी इस सिदत की गर्मी को देखते वे नन्नी परी नबा मुसीर ने रोजे रख कर लोगों को एक अच्छा मेसेश दिया है वहीं पर बिजली भाग इस रमजान के महिने में अपनी मनमानी करने में लगा है लगातार बिजली काटने में कोई कसर नहीं छोड़ रहा क्या नाम है आपका? मैंने अभी तक साले रोजे रखते हैं क्या परेशानी आती है अपनों को रोजे रखने में? हम लोग को परेशानी आती है जब हम लोग नमास पढ़ने चलते हैं या कुरान पढ़ने चलते हैं तब लाइट चली जाती है तब बहुत समस्थे आ जाती है और जब फजिर के टाइम भी चली जाती है सहरी के टाइम पे भी चली जाती है जब आफ़तार होता है तब भी चली जाती है तो परशानिया और बढ़ जाती है गुरान शरीफ अगर अपड़ती होगी तब भी लाइट चली जाती होगी तब भी लाइट चली जाती है देशवासियों के लिए कुछ कहना चाहेंगे आप जी ये जो वाइरस चला है उसके लिए हम लोग दुआ करते हैं कि जल्दी से ये जो वाइरस है वो खता है अगर खबर अच्छी लगी हो तो खबर को लाइक करें कथा चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन जरूर दबाएं और सेर करना न भूलें